सो हे गाइस, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक स्टोरी शेयर कर रहा हूं और ये स्टोरी आपकी ज़िंदगी में ज़रूर परिवर्तन लेकर आएगी। तो अंत में जो इस स्टोरी के जो मैसेज है, आप उस पर ज़रूर गौर करना। कभी-कभी क्या होता है, कुछ चीज़ों का जो सॉल्यूशन होता है बहुत इजी होता है, बहुत आसान होता है और हमारी आंखों के सामने होता है, लेकिन हमारी आंखों के सामने होते हुए भी ना हम उसको पहचान नहीं पाते हैं और फालतू की जगह पर अपनी एनर्जी, अपनी ऊर्जा नष्ट करते रहते हैं, वेस्ट करते रहते हैं। तो स्टोरी ये है कि एक बार की बात है, एक शहर में एक बहुत अमीर इंसान रहता था और उस अमीर इंसान के पास में बहुत ही ज़्यादा पैसा था और उस पैसे का उसको घमंड भी था। एक्चुअली हुआ क्या कि उस अमीर इंसान को एक बार एक बीमारी हो गई और बीमारी क्या थी, बीमारी ये थी कि उसकी आंखों में एलर्जी हो गई और एलर्जी वो इस टाइप की हुई कि उसकी आंखों में बहुत ज़्यादा जलन होती थी। अब वो परेशान, बहुत सारा उसने पैसा खर्च किया, बड़े बड़े डॉक्टरों को दिखाया, तो पता चला कि उसका जो सोल्यूशन है वो बराबर में सिटी के अंदर या विदेश में एक डॉक्टर है, उसके पास में वो गया। जाने के बाद में उसने डॉक्टर से अपनी सारी प्रॉब्लम शेयर की, तो डॉक्टर ने उस समस्या का समाधान उसको ये बताया कि आपको आपकी आंखों में जो एलर्जी है वो इस टाइप की है कि आप हरे रंग के अलावा कोई दूसरा रंग नहीं देख सकते हैं, इसलिए आपको सिर्फ हरा रंग देखना है। अगर आप हरे रंग के अलावा किसी दूसरे रंग को देखेंगे तो आपकी आंखों में जलन होगी, आपकी एलर्जी कम नहीं होगी। डॉक्टर के ने के बात सुनने के बाद में वो जो अमीर इंसान था वापस अपने घर पे आया और उसने अपने नौकरों से सबसे ये बोल दिया कि जहाँ जहाँ पर भी मैं जाता हूँ या जिस चीज़ पे मेरी नज़र पड़े, इस पूरे सिटी को, पूरे शहर को आप हरा करवा दीजिए। ये दीवारें, ये सब कुछ उसने जो है ना अपने आस पड़ोस की चीज़ें, सारी चीज़ें उसने पेंट करवा दी हरा हरा, जिसमें उसका बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट हो गया। लेकिन फिर भी क्या समस्या का समाधान नहीं हुआ। फिर भी कहीं ना कहीं उसकी नज़र हरे रंग के अलावा पड़ जाती थी। जैसे आसमान के ऊपर देखता था, अपनी त्वचा के ऊपर देखता था, अपने कलर को देखता था, कहीं ना कहीं उसका जो है नज़र जो थी वो हरे रंग के अलावा पड़ जाती थी, लेकिन समस्या का समाधान नहीं हो रहा था। तो एक बार एक इंटेलिजेंट, एक बहुत पढ़ा लिखा इंटेलिजेंट व्यक्ति, मान लीजिए डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस का डायमंड डिस्ट्रीब्यूटर, उस सिटी से निकला तो उसने चारों तरफ देखा कि सब हरा हरा ही दिखाई दे रहा है, दीवारें, ये मशीनरी या जो भी वाहन है सब हरे हरे दिखाई दे रहे हैं सब। तो उसने वहाँ के व्यक्तियों से पूछा कि ये, ये माजरा क्या है, ये सब हरा हरा क्यों दिखाई दे रहा है?
तो वहाँ के लोगों ने बोला कि यहाँ के जो राजा हैं या यहाँ के जो सबसे अमीर इंसान हैं, उनके पास में बहुत सारा पैसा है और उनको बीमारी हो गई है कि हरे रंग के अलावा वो किसी दूसरे रंग को नहीं देख सकते हैं। और इसमें वो उन, बहुत सारा पैसा उन्होंने खर्च कर दिया, लेकिन फिर भी समस्या का समाधान नहीं हो रहा है। वो बोले कि यार समस्या का समाधान तो बहुत ईजी है, बहुत आसान है। बोला वो कैसे? तो चलिए मेरे को राजा के पास में लेके चलिए। अब वो उस अमीर इंसान के पास में लेके गए, राजा के पास में लेके गए। उसने राजा से बोला कि राजा आप जो है ना बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट कर दिया और आप बेवकूफ़ है, आपको पता नहीं है। इस समस्या का समाधान तो बहुत ईजी है, बहुत आसान है और बहुत ही सस्ता है, बहुत ही कम पैसे में हो जाएगा, नाम मात्र के बराबर। तो बोला ठीक है मेरे को बताइए, बहुत जल्दी से बताइए क्योंकि मेरे को तो ज़रूरत है। तो उस आ, इंसान ने उसको बोला, अमीर इंसान को, जो डायमंड डिस्ट्रीब्यूटर था, कि राजा जी आप एक काम कीजिए, आप हरे रंग का चश्मा मंगा लीजिए। जब आप हरे रंग का चश्मा पहनेंगे तो चश्मा पहनने के बाद आपको सारी चीज़ें हरी हरी दिखाई देंगी, यानी कि जिस चीज़ को भी देखोगे आपको हरा लगेगा। तो राजा ने बोला कि ये तो बहुत आसान है और बहुत इजी है। तो उसने राजा ने वैसे ही करा। तो ठीक दोस्तों, हमारी ज़िंदगी में भी कभी-कभी ऐसा होता है कि हम व्यर्थ में अपनी एनर्जी नष्ट करते रहते हैं, लेकिन उसका जो समाधान होता है, जो सॉल्यूशन होता है, वो हमारी नज़रों के सामने होता है, लेकिन हम पहचान नहीं पाते हैं। तो इस चीज़ से आपको ये संदेश मिलता है कि आप अपनी एनर्जी को जो व्यर्थ जगह वेस्ट कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उसका समाधान हमारी नज़रों के सामने अगर है, नहीं दिखाई दे रहा है, तो आप दूसरे से पूछ सकते हैं और उस समस्या का समाधान ढूंढ सकते हैं। So thank you, all the best.